हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सर्स्वत्ती क्लासेज, स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट, आज का हमारा नीव सेशन, जिसमें डिस्कस करेंगे स्टूडेंट अपने डियाई के पार्ट नंबर टू को, इससे पहले अपने डियाई के पार्ट वन कंप्लेट कर चुके हैं स्ट जिसमें अपनोंने पाई चार्ट को समझा था और किस तरह से उनको हैंडल किया जाता है कि डिगरी वाले किस परकार हैंडल किया जाते हैं परसेंटेज वाले किस परकार हैंडल किया जाते हैं उनको समझा था और आज के इस वीडियो में हम टेबल से रिलेटर कोशिन को किस परकार के question जो table कियाते हैं उनको कैसे मतलब tickle किया जाता है तो सबसे पहला question simple सा question है अपने को एक तरफ तो company दे रखी है company का नाम है LMNOP और दूसरी तरफ है करमचारियों की संक्या company L में करमचारियों की संक्या 400 है M में 600 है N में 800 है O में 1000 है और P में 1200 है तो इसी परकार company L में महिलाओं यानी male और female का जो रेशो दे रखा है company L में total करमचारियों कितने है 400 लेकिन वहाँ आपको देखने को मिलेगा male और female का रेशो कितने है 12 अनुपात 8 उसी परकार company M में रेशो दे रखा है 15 अनुपात 5 company N में 14 चार अनुपात 1 company O में 13 अनुपात 12 और company P में 7 अनुपात 5 यह अपने सामने table दे रखी है table में company के total करमचारी और दूसरी तरफ अपने के अधर का male और female का रेशो तो question देखिए question अपने पास है company P में कारेरत महिलाओं की संक्या company जो P है उसमें महिलाओं की संक्या और company L में कारेरत महिलाओं की संक्या का अनुपात निकालना है निकालनी है, फिर company L में महिलाओं की संख्या निकालनी है, फिर दोनों का ratio निकालना है, अगर आपने ratio को concept को समझाओगा, तो मैंने आपको ratio के concept में क्या समझाया है, कि total ratio का मान equal to total amount, total ratio देखिए, यहाँ total ratio तो दे रहे हैं, 7 और 5 कितने होते हैं, 12, और total amount कितने हैं, 1200, यानि एक का मान कितना है student, 100, और मुझे चाहिए company P में महिलाओं की संख्या, तो company P में महिलाओं के पास कितना हैं, 5, एक का मान 100 है, तो 5 का मान कितना हो जाएगा, 500, यानि मेरे पास company P में महिलाओं की संख्या तो आगई 500, और अगर mail की पूछता तो mail कितने हैं, 700, लेकिन अपन पी में महिलाओं की संक्या तो अपने निकाल ली 500 ठीक है? अब कहते हैं कंपणी L में करेलित महिलाओं की संक्या देख्या टोटल रेशो कामान कितने है 20 और टोटल वैसे करमचारी कितने है 400 अब देख्या ये Cornell है ये जब दोनों मिलकर क्या बनाते हैं बच्चा करमचारी बनते हैं तो यहां तो करमचारी अपने पास रेशो में टोटल है 20 और वैसे कितने हैं 400 तो एक का मान कितना है इस्टोडेंट 20 और अपने से पूछा है किसका फीमेल का तो 8 का मान कितना गया 160 अब देखिए कंपनी पी मे यह तो 500 कौन है बच्चा महिला एं और कंपनी एल में महिलाएं कितनी होगी 160 इनका रेशो निकालना था 0 so 00 काट सकता हूँ उसके पाद 2 के टेबल से कटेंगी यह तो 25 आ गया और यह कितना आ गया आछ यानि कंपनी पी और कंपनी एल में महिलाओं का जो रेशो है फीमेल क ठीक है option number B ये था student हमारा मैंने company L को यहाँ निकाल रखे company P को निकाल रखे उसके बद company P पहले आएगी company L बाद में आएगी दोनों का ratio निकालना है next question इसी table पर बेस है student देखते हैं अपने company O में कारेरत महिलाओं की संक्या उस company में कारेरत सभी करमचारियों की संक्याओं का कितना प्रतिशत है पहले वो कह रहा है कि company O में कारेरत महिलाओं की संक्या यानि company में महिलाओं की संक्या total करमचारियों का कितना प्रतिशत है उस company में तो देखते हैं table को एक पर तो देखिए Company O में करेरत महिलाओं की संक्या टोटल उस Company में करमचारियों का कितना प्रतिशत है अब देखिए मेरे पास Total Ratio तो कितना है 25 Ratio में तो Total है वैसे Total करमचारी कितने है 1000 एक का मान कितना आ गया 40 महिलाओं की संक्या कितनी आ गी 40 गुना 12 यानि 12 चोके 48 480 और टोट देखिए Company O में महिलाओं की संक्या आगी 480 अब कोश्चन देखिए कोश्चन क्या था Company O में कारेरत महिलाओं की संक्या यानि कितनी आई 480 उस Company के करमचारियों का कितना प्रतिशत है उस Company यानि 1000 तो कोश्चन बन गया 480 1000 का कितना प्रतिशत है पाई जाट वाला बन चुक है कितना प्रतिशत है तो निकाल लिए जे बच्चा 448 उस Company के टोटल करमचारि कितनी है 1000 100 प्रतिशत के लिए जाते है 00 से 00 कट गया 00 से 00 कट गया यानि आंसर कितना गया 48% तो यह देखिए 48% हमारा आंसर निकल चुका है Next Question देखिए इसी Table पर वे Student सबी Company यों में मिलाकर करमचारियों की ओसत संक्या कितना है कहता है सबी जितनी भी Company या है उनके करमचारियों को मिला दो और ओसत निकाल लो यानि आवरेज निकाल लो अब देखिए आवरेज क्या होता है आवरेज का फोर्मुला होता है Total Amount अपॉन Total Number यानि राशियों का योगबटे राशियों की संक्या अब कह रहा है कि Company के सबी Company के करमचारियों को मिलाकर ओसत क्या होगा अब देखिए आवरेज का फोर्मुला होता है बच्चा Total Amount तो Total Amount तो इनको जोड़ दो अब जैसी मैंने इनको जोड़ा जोड़ के देखिए क्या आएगा 4 और 6 कितनी होता है 10 10 और 8 18 18 और 10 28 28 और 12 40 यानि कितना गया 4000 अब ये तो Total Amount आ गया और Total संक है कितनी है 1, 2, 3, 4, 5 5 करमचारी है 5 कंपनी है यानि जैसी मैंने काटा तो आवरेज कितना है 800 पर तेक कंपनी में 800 करमचारी है कितने करमचारी है 800 करमचारी Next देखते है ये देखिए स्टुडेंट 800 करमचारी हमारे पहला ये उप्शन है Next टेबल देखते है अपने Next टेबल देखिए स्टुडेंट ये टाली का तीन वर्ष के दोरान तीन अलग वर्ष के दोरान 5-5 कॉलेजों के उतीरन विद्यार्थियों के प्रतिशत को दर्शाती है यह दिया गया कि प्रतिएक कॉलेज से हर वर्ष 200 विद्यार्थी प्रिक्षा में बैठे थे अब देखिए तीन अलग लग वर्ष है तो पहले 2015 है 2015 में कॉलेज A में 68% पास हुए थे B में 65, C में 80, D में 92, E में 72 2016 में A को 72 पास आउट था 68, 88, 95, 75 74, 77, 92, 98, 73 इस परकार 2015 में A, B, C, D कॉलेज का अलग लग था 2016 में अलग था 17 में लग था कोशन देखिए क्या पूछा है निमन में से किस कॉलेज के उतीरन छात्रों का आउसत पिछले तीन वर्षों में सबसे कम है निमन में से किस कॉलेज के अब देखिए कॉलेज A कॉलेज A को पहले साल यानि 2015 में 68 पास थे दूसरे साल 72 तीसरे साल 74 इसी परकार B में दे रखाए, C में दे रखाए D में दे राए, E में दे रखाए कहता है कि मुझे इन तीनों का average निकालना है इन तीनों का average इन तीनों का average और इन तीनों का average और देखिए सबसे कम किस college का average है तीनों सालों में pass out का तो मैं निकालके देखता हूँ जैसी मैंने इन तीनों को जोड़ा मुझे पता है average निकालने का formula हता है राशियों का योगबटे राशियों के स संख्या तो तीनों को जोड़ा तीनों का जोड़ा है दो सो चोधा राशियों के संख्या तीन साल थे तो पहले तीनों सालों में जो एक का पास आउट रेशो है पास आउट परसेंट है वो है 71.3 बी का निकाला तीनों को तीनों सालों को एवरेज परसेंट को जोड़ा ठीक है और तीन का भाग दिया तो बी का कितना पास आउट परसेंट है 70 परसेंट सी का इसी प्रकार 86.6 तीनों को जोड़ा डी में तीनों को जोड़ा और तीन का भाग दे दिया 95 आया और ई में कित इनों सालों का पास आउट परसेंट है वो सबसे कम है उसने पुछा था कि पिछले तीन वर्षों में सबसे कम रहा हो चातरों का आउसत तो भी हमारा आप्शन है नेक्स देखते हैं इसी टेबल पर बेस कोशन वर्ष 2015 में कॉलेज ए के उतीरन और अनुतीरन विधार्थियों का अनुपात क्या होगा वर्ष 2015 में ए के उतीरन और अनुतीरन विधार्थियों का अनुपात क्या होगा अब देखिए आपको ध्यान होगा ये पूरी की पूरी टेबल उतीरन की है यानि पास की है अब उसने पुछा है कि पास और फेल यानि अनुतीरन क्या होता है फेल ह 2015 में college e के pass और fail का ratio बताईए अब देखिए आपने यहां देखा होगा कि यह जो table है ना बच्चा यह प्रतिशत को दर्शाती है उत्तीरन विद्यार्खियों के प्रतिशत को दर्शाती है यानि college 2015 में college का प्रसेंट कितना था 68 तो आपको पता है कि कोई भी चीज अपने आप में क्या होती है बच्चा 100% अब उसने काया कि 2015 में college e के pass और fail का प्रसेंट बताईए तो मुझे पता है कि college e यह रहा और 2015 यह रहा यानि कोई भी चीज अपने आप में 100% होती है 72% तो पास आउट था और पीछे रहा कितना गया 28% फेल रहा क्योंकि कोई भी चीज अपने 100% होती है तो यह तो है student pass का और यह है fail का रेशो निकालना था रेशो मैं निकाल लेता हूँ परसेंट से परसेंट काट सकता हूँ अब जैसी मैंने काटा यह 36 पर कट गया 2 से 14 पर कट गया और 2 से कट सकते हैं यह 18 पर कट गया और यह 7 पर कट गया यानि 2015 में college e के pass और fail का रेशो कितने हैं 18 अनुपात साथ देखते हैं अब देखिए college e तो 18 अनुपात साथ यह रहा next question देखते हैं वर्ष 2016 college c के उतीरन और वर्ष 2017 college a के उतीरन चत्रों का अनुपात गयान्त कीजिए पहले वर्ष 2016 में c और 2017 में इनका उतीरन चत्रों का ratio निकालना है अब देखिए वर्ष 2016 में c तो c में कितने pass out हुए थे 88 और वर्ष 2017 में a यह कितने है 74 यानि ratio निकाल दो इनका टेबल से काटा तो कितने पह कटा यह 44 पर और यह 37 पर और आगे नहीं कट रहे इनका ratio कितना गए 44 ratio 3-7 देखते हैं अपने तो ये देखिए student 44 ratio 3-7 next देखते हैं ये तो थे जो मैंने 2 question आपको करवाए थे वो तो थे यानि ऐसे question जब आपसे पूछा जाता है एक table देखे 3 question पूछे जाते हैं लेकिन जो अब मैं आपको करवा रहा हूँ वो single table है और single question है जिस परकार के question डिट रिप्लेज भी अपने exam में पूछता है एक table पर एक ही base question होता है अब देखिए निमन ताली का एक समाज के प्रतेक घर में बच्चों की संख्या को दर्शाती है देखिए परतेक घर ऐसा घर जिसमें जीरो बच्चे है वो घर कितने है साथ और ऐसे घर जिनमें एक एक बच्चे है वो कितने घर है साथ और ऐसे घर जिनमें दो दो बच्चे है और वो घर कितने है तेरा और ऐसा घर जिसमें तीन बच्चे है और टोटल घर कितने हैं तीन अब देखिए जिन में जीरो बच्चे हैं वो तो साथ घर हैं जिन में एक बच्चा है एक एक बच्चा है वो साथ घर हैं जिन में दो बच्चे हैं वो ऐसे घर तेरा हैं जिन में तीन बच्चे हैं ऐसे घर तीन हैं तो यहां टेबल दर्शाई अपने से पूछा है प्रते घर में बच्चों की ओसत संक्या क्या है बच्चों की ओसत संक्या यानि एवरेज पूछा है वो भी किसका बच्चों का तो टोटल अमाउंट आजेगा अपने पास और टोटल नंबर आजेंगे यही था ना अब देखिए सिंपल सा कॉंसेप्ट है मैं सिंपल सा गयता हूँ कि आप सात लोग है आपके पास प्रते के पास दो रुपए है तो आपके पास टोटल अमाउंट कितना हो गया सिंपल सा कोशन है आप सात व्यक्ति है और प्रतेक व्यक्ति के पास दो रुपए है तो आप सब के पास कितने रुपए होगा चोदा मैं इक है सकता हूँ तो अब इसको भूल जाएए आपके पास टोटल चोधा रुपए हैं और आप साथ व्यक्ति हैं तो प्रतेक व्यक्ति को कितने रुपए मिलेंगे यानि एवरेज ग्यात करना है एवरेज क्या तिया टोटल अमाउंट अपॉन टोटल नंबर तो कितना आ गया दो यानि वाप व्यक्ति जिनमें जीरो बच्चे हैं और ऐसे घर कितने साथ यानि टोटल कितने होगे साथ इंटू जीरो यानि टोटल होगे जीरो और ऐसे घर जिनमें एक बच्चे है और घर कितने है टोटल साथ यानि साथ इंटू एक साथ इनको ऐसे समझ ली ना कि साथ व्यक्ति हैं जिनके पास जीरो रुपए है तो टोटल रुपए कितने होगे इनके पास जीरो ऐसे साथ व्यक्ति जिनके पास एक एक रुपए है तो टोटल कितने होगे साथ ऐसे व्यक्ति जिनके पास परतेक के पास दो दो रुपए है और टोटल व्यक्ति कितने है तेरा तो टोटल कितन आ गया मेरे पास 26 और 9 कितने होते हैं बच्चा 37-37 और 7 कितने होते है tutte कितने होते हैं 337 यहां था करने हो और यह कितने होगि 26 और यह किटन रही साथ यह कितने अब बच्चा यह होगे 35, 35 और 7 कितने होते है 42 यानि टोटल अमाउंट तो कितना मेरे पास आ गया 42 कितना गया 42 अब मुझे एवरेज चाहिए एवरेज क्या होती है बच्चा 42 और नंबरों की संख्या अभी मैंने आपको समझाय था था न कि आपके पास आप साथ व्यक्तियों प्रतेक के पास 2 रुपए है तो कितने होगे 14 अगर मैं इसको कार देता हूँ तो कोशिन बनेगा आपके पास टोटल 14 रुपए है आप लोगों के पास और आप प्रतेक व्यक्तियों 7 तो कितने रुपए आगे 2 अब आपके पास टोटल 42 रुपए हैं कितने 42 और आप टोटल व्यक्ति कितने हैं साथ और साथ 14, 14 और 13 कितने होते हैं 14 और 13 ठीक है 14 और 13 27 27 और 3 कितने होते 30 42 अपॉन 30 आप चुका है इसको काटा तो ये कितने पर गटा 14 अपॉन 10 कितना रगा है 1.4 तो परतेक घर में कितने बच्चे आएंगे 1.4 ठीक है बच्चा राशियों का योग बटे राशियों की संख्या ये कॉंसेप्ट होता है डेटा तालिका के अधार पर निमलिक्त प्रशनों के उत्तर दीजिए एक तरफ तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अपरेल अपने को दे रखा है दूसरी तरफ संचाई उत्पादन दे रखा है 690, 1340, 2040, 2710, 3150, 3510 अब एक नई चीज यहां आती है, शुमार होती है student, mean, modern और वो वाली, आपने concept देखा होगा संचाई का, संचाई बारंबारता, हाँ न, frequency chart देखा होगा आपने, देखा होगा न, frequency chart अगर मैं यहां, frequency chart क्या होता है, मैं आपको एक बना के दिखाता हूँ, यह age है, पहले यहां बना के दिखाता हूँ यह age है, यह number of student है, age है 5 व्यक्ति, 5 साल ऐसे व्यक्तियों की number है 6, age है जिनकी 6 साल ऐसे व्यक्तियों की संक्या है, 8 और age है 7 साल ऐसे विक्तियों के संख्या है 9 अगर संचाई बारम बारता है यानि frequency में मुझे table create करना हो तो मैं इस परकार create करता हो ना बच्चा ये age का factor आगया ये number का factor आगया ये संचाई बारम बारता है ये कितना हो गया 5, 6, 7, 6, 8, 9 अब मुझे संचाई बारम बारता है ये frequency ये 6 आ गया 6 और 8, 14 आ गये 14 और 9 कितने आ गये 17 यानि ये आपस में जुड़ते रहते हैं बच्चा 14 और 9 कितने होते हैं ये आपस में जुड़ते रहते हैं ठीक है ये इसका frequency निकाली तो 6 अगली की निकालूँगा दोनों को जूड़ूँगा फिर इनको जूड़ूँगा तो इस परकार जे अपने क्या निकालते हैं बच्चा frequency निकालते हैं हूब हूब इसी तरह बनी हुई है जनवरी में 690 है तो मुझे पता है कि ये जो फरवरी में जो frequency ये इन दोनों को जोड़ कर आई है इन दोनों को जोड़ कर आई है यानि फरवरी में total 1340 तो हो नहीं सकती यानि इन दोनों का जोड़ कितने हैं 1340 यदि जनवरी के पास 690 है तो फरवरी के पास कितने होगे 1340-690 मैंने घटा दिया तो कितने आए बच्चा 14 में से 9 होगे 5 और ये 6 तो इसके पास फरवरी के पास कितने आए 650 कितने आए 650 अब जनवरी के पास तो आगे 690 फरवरी के पास आगे 650 अब मुझे पता है मार्च मार्च में क्या होगा फरवरी और मार्च जुड़े होंगे फरवरी तक तो इसके पास था 690 इसके पास 650 अब मुझे मार्च का निकालना है तो 2040 में से मैं 1340 निकाल दूँगा तो कितने रहेगे जीरो ये कितने रहे के 700 तो इसके पास कितने है 700 इसी परकार बच्चा कोशन पूछा था जनवरी से शुरू होने वाले माह में निर्मित कारों के संचय उत्पादन को दर्शाता है मैं और अप्रेल माह में कितनी कारे निर्मित होंगी तो जनवरी में तो हुई बच्चा 690 फ और पांचमे में चोथा निकाल दूँगा तो 540 उसने बोल ला है कि मई और अप्रेल तो मई में तो हैं 670 और अप मई में हैं 440 और अप्रेल में 670 इनको जोड़ा तो 0, 1 और 11 यानि 1110 आ रहे हैं ठीक है बच्चा जो कि option number D है हमारा ठीक है बच्चा नेक्स्ट कोशन अब अपने को तालिका दे रखी है तालिका में डे और एक डिस्टेंस दे रखी है कहता है मंडे को वह 5 किलो मेटर दोड़ता है Tuesday को 3, Wednesday को 3, Half Thursday को 6, Friday को 2, Saturday को 3.5 और Sunday को 5 तो इस परकार ये दोड़ लगाता है किलो मेटर में अब कोशन दे रखा है कहता है यदि 5 किलो मेट दोड़ने पर 400 कैलोरी जो एनरजी है यानि वो कैलोरी खर्च होती है तो बताइए दिएगे पूरे सप्ताय में कितनी कैलोरी खर्च होई तो देखिए वो दिएगा इस वीक में कितना दोड़ा है पहले ये तो नोटिस कर लो मंडे को 5, Tuesday को 3, यानि 8, 8 और साड़े 3, साड कितने होते हैं 27, 23 और 5 कितने होते, 28 यानि पूरे वीक वो 28 किलोमेटर उसने दोड़ लगाई कितनी 28 किलोमेटर दोड़ी और कोश्चन में अपने को देरेखिए कि 5 किलोमेटर जब दोड़ता है न बच्चा तो अठाइस पांच किलोमेटर दोड़ता है न जब वो तो चारसो कैलरी कितनी कैलरी है चारसो कैलरी पांच किलोमेटर दोड़ने पर चारसो कैलरी को क्या करता है मतलब कम कर लेता है तो अब उसने पूछा है कि 28 किलोमेटर दोड़ेगा तो कितनी कैलरी कम कर लेगा अब पांच किलोमेटर पे 400 यानि एक किलोमेटर में कितनी 400 अपॉन 500 कितना होता है 20 और एक किलोमेटर का अपने को पता है 20 तो 28 का कितना होगा 20 गुना 28 निकाल सकते हैं 28 दूना 56 तो 560 ठीक है बच्चा सोरी ये कितने आये थे 500 अपॉन पांच ये 80 आये थे कितने आये थे 80 एक किलोमेटर कमान का 80 है तो 28 किलोमेटर कितना होगा 80 गुना 28 जब मल्टिप्लाइ करूँगा तो कितने आएंगे शोटन बाईसो चालिस नेक्स कोशन देखते हैं अब देखिए एक अपने को देर रखिए कमपनी का वर्ष 2011 में उसे अब देखिए एक तरफ वर्ष है एक तरफ करोड रुपई में लाब और हानी है आपको पता है कि लाब हमेशे पॉजिटिव होता है और हानी हमेशे क्या होती नेगेटिव होती है तो मुझे पता है कि ये नेगेटिव हानी होई है ये हानी लोस होई है वर्ष 2011 में 5 करोड का प्रॉफिट हुआ 2012 में 15 करोड का तेरा में 20 करोड का लोस हुआ 14 में 15 करोड का लोस हुआ और 15 में 5 करोड का लोस हुआ पिछले पांच वर्षों में कमपनी के कुल लाब या नुकसान बताईए अब मुझे पता है कि 2011 में 5 करोड लाब हुआ 15 में 12 में 15 यानि इन दो सालों में उसे 20 करोड का क्या हुआ बच्चा लाब और लोस निकाली ये तीनों सालों का 20, 15, 35, 45 तो ये 5 साल है पांच सालों में पहले दो सालों में तो उसे 20 करोड का प्रॉफिट हुआ और लास्ट तीन सालों में उसे 40 करोड का लोस हुआ यानि ओवर ओल मुझे बता दीजिए उसे लोस हुआ या प्रॉफिट हुआ तो उसे लोस हुआ 20 करोड का कितने का? 20 करोड का तो option number C है हमारा next देखते हैं अब देखिए एक तो अपने को question दे रखा है 40 और उसे उपर बच्चों की संग क्या है 25 30 और उसे उपर बच्चों की संग क्या है 45 20 और उसे उपर बच्चों की संग क्या है 61 10 और उसे उपर 88 0 और उसे उपर 105 अब सीधी सी बात है बच्चा मैं जीरो और उससे उपर लोगा या तो जीरो ले सकता हूँ या जीरो से उपर कितना भी जा सकता है चाहे वो दस सो, बी सो, ती सो कितना भी जा सकता है यानि मैं ये कहूँ इस जीरो से जीरो और उससे उपर के बीच में ये सारे बंदे इंकलूड होंगे बिलकुल होंगे बच्चा क्योंकि जीरो जीरो तो लेने है और उससे उपर लेने है उससे उपर कितना लेना ये नहीं बताया तो यानि जितनी टेबल बनी है ये टोटल 105 बच्चे है आपने एक नोटिस किया होगा ये 25 है 25 के बाद 45, 44 के बाद 61 61 के बाद 88, 81 के बाद 105 ऐसा मान लास्ट में बड़ा आ रहा है ये इंडिगेट करता है फ्रिक्वेंसी चार्ट को यानि संचई बारंबारता को अगर ये 25 है 25 से ये 45 हुए यानि 40 और उससे उपर तो 25 है और 30 और उससे उपर 45 हैं, 45 कब हुए यदि पहले इसमें अब टोटल इन दोनों का जोट 45 है, 45 में से 25 गटाऊंगा, तो कितने बच्थे 19, यानि 40 और उससे उपर कितने 25, फिर 30 और उससे उपर कितने 19, 20 और उससे उपर कितने बच्चा ये आचुके हैं, 7 और ये कितने आचुके हैं, 17 उसके बाद कितने हैं, बच्चा ये भी 17, तो इस परकार अपने एक टेबल निकाल सकते हैं, बच्चा इनकी, ठीक है ये 27 आचुके हैं और इस परकार ये कितने आचुके हैं ये 12 और 17 यह 17 आ चुके यह मैंने टेबल निकाल ली 40 और उसे उपर 30 और उसे उपर 20 और उसे उपर 10 और उसे उपर 0 उसे उपर अगर आपको यह समझ नहीं आता तो simple सा concept तो पता है न कि 0 और उसे उपर यानि कितना उपर यह मुझे नहीं बता रखा यानि मैं 0 और उसे उपर लोगा तो यानि मैं यह कह सकता हूँ कि इससे उपर 10 भी होंगे, 20 भी होंगे, 30 भी होंगे 40 भी होंगे, यानि total आचुके 105 10 और उससे उपर यानि 11, 12 10 तो लोगा, 11, 12, 13, 14, 15 जिसमें 14 के संक्या 11, 12, 13, 14, 15 जिसमें जिसमें 16, 16, 15, 6, 14, 14, 15 उसने question पूछा है कितने छात्रों ने 20 या 20 से अधिक झाल आप देखिये कितने छात्रों ने 20 और 20 से उपर झाल देखिये ये 25 है जब last minute total जोड बढ़ा रहा है न बच्चा ITAWINGS वो frequency chart आट यह 19 आगया और यह कितनी हागी? सतरा 20 और 20 से उपर कितने कि है? सतरा और 30 और 30 से उपर कि है 19, यानि टोटल कितने आ चुके हैं? उसने बोला कि 20 या उससे अधिक लेकिन 40 से कम 20 उससे अधिक कितने है? सतरा और 30 और उससे उपर कितने है 19 ये लेकिन 40 से कम है तो ये कितने आगे 19 और 17 कितने आगे 36 कितने आगे 36 ये हमारे कुछ कोशन थे जो टेबल ग्राफ के थे आई होप सो कि आपको समझा चुके है धन्यवाद